नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। दोस्तों, भारत की फाइनेंस मिनिस्टर श्रीमती निर्मला सीतारमन जी वॉशिंगटन में ब्लूमबर्ग को Interview दे रही थी और ब्लूमबर्ग में इंटरव्यूअर ने पूछा, क्योंकि oil prices तेजी से बढ़ रहे हैं, क्यों बढ़ रहे हैं अभी हम चर्चा करेंगे, पर जब वो तेजी से बढ़ रहे हैं उसी को ध्यान में रखते हुए इंटरव्यूअर ने पूछा कि आने वाले दिनों में सिक्सटी डॉलर price cap बहुत आसानी से ब्रीच होने वाला है, तो क्या India G seven price cap को ब्रीच करते हुए भी Russian oil खरीदेगा? यानी कि क्या इंडिया g7 के सामने उसके डिक्टेट्स को रिजेक्ट करते हुए Russian oil खरीदेगा? तो इस पे निर्मला सीतारमन जी ने कहा बिल्कुल, हम वो देश हैं जो कि 1.4 बिलियन आबादी वाले देश हैं जिसमें 80% oil import किया जाता है, तो ऐसे देश की एनर्जी सिक्योरिटी को मेंटेन करना सबसे आवश्यक है। जहां से भी oil हमारे लिए अफोर्डेबल रहेगा हम वो लेंगे। और इन शॉर्ट उन्होंने कह दिया कि हम g7 price cap से बिल्कुल भी डरते नहीं हैं, तो we are not afraid of anyone, कुछ ऐसी ही बातें उन्होंने की हैं। तो ये आप देख सकते हैं, इसको इंटरनेशनली, नेशनली अलग-अलग अखबारों में भी कवर किया जा रहा है, हर जगह कवर किया जा रहा है। इंडिया ने इंडिकेट कर दिया है आने वाले दिनों में हम g7 price cap को रिजेक्ट करने वाले हैं। तो न्यूज में क्या है दोस्तों, फाइनेंस मिनिस्टर श्रीमती निर्मला सीतारमन जी ब्लूमबर्ग में Interview दे रही थी, जिसमें उन्होंने कहा कि हम रशियन क्रूड oil को खरीदते रहेंगे जब तक वो अफोर्डेबल बना रहेगा। उन्होंने इनडायरेक्टली कहा India G seven price cap को जो इंपोज किया गया है, G seven impose price cap sixty dollar पर बैरल का, उसे ब्रीच करने वाला है यदि जरूरत पड़ी तो। और इंडिया बिल्कुल भी डरता नहीं है जब बात होगी उसके सिटीजन्स के इंटरेस्ट की, तो India G seven price cap को रिजेक्ट करेगा। तो उनके एग्जैक्ट शब्द क्या है मैं आपको बता देता हूं। तो उनसे इंटरव्यूअर ने जो मैंने आपसे बताया वही पूछा कि भाई आने वाले दिनों में जब price cap ब्रीच होगा तब भी क्या आप रशियन क्रूड को खरीदेंगे, g7 के डिक्टेट्स को रिजेक्ट करेंगे? उन्होंने कहा yes, otherwise I will end up paying for more than what I can afford. जो मैं अफोर्ड कर सकती हूँ उससे ज्यादा मुझे पैसे देने पड़ेंगे। हमारा बहुत बड़ा पॉपुलेशन है जिसके देखभाल हमें करनी है, तो हमें इंश्योर करना होगा कि हमें जिस कीमत पे oil मिल रहा है वो अफोर्डेबल बना रहे। फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा इंडिया को कॉन्स्टेंटली बेस्ट डील ढूंढना पड़ता है क्योंकि 80% of its crude oil requirements हम import करते हैं। उन्होंने ये भी साइट किया कि देखिए हायर oil prices बहुत बड़ा रिस्क है और रशिया, रशिया यूक्रेन का जो वॉर है उसका जो स्पिल ओवर इफेक्ट हो रहा है, यानी अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेस हैं रशिया यूक्रेन वॉर से बाकी इकोनॉमिक सेक्टर्स में भी जो इंपैक्ट हो रहा है coupled with higher oil prices, ये दो सबसे बड़े थ्रेट हैं इंडिया के इकोनॉमिक ग्रोथ में। तो यहां पर दोस्तों आपको कुछ नंबर्स भी मैं बताना चाहूंगा जो एशिया का थर्स्ट है Russian oil के लिए बहुत तेजी से बढ़ रहा है। दोस्तों अगर हम वॉल्यूम ऑफ क्रूड एक्सपोर्ट्स की बात करें तो रशिया ने इस साल के मार्च में पिछले तीन सालों में अब तक का highest volume of crude oil export किया है, पिछले तीन सालों का हाईएस्ट है ये। एंड इतना ही नहीं दोस्तों, ये जो नंबर है this is five million barrel per day, जिसमें एक इंटरेस्टिंग नंबर्स आपको देखने मिलेगा कि 2023 के शुरुआत में आते आते आप देखें तो इंडिया ने चाइना को काफी लंबे मार्जिन से आप देख सकते हैं ओवरटेक कर लिया है। और ये देख सकते हैं रशिया ने यूक्रेन को इन्वेड किया है और उसके बाद से इंडिया का लगभग जीरो चल रहा था Russian oil, Russian oil import लगभग जीरो पे था। और अब आप देख सकते हैं यूक्रेन इन्वेजन के बाद से, इन्वेजन की जगह आप स्पेशल ऑपरेशन भी टर्म यूज कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन आप जो भी वर्जन कहना चाहें। तो उसके बाद से इंडिया का oil इंपोर्ट्स फ्रॉम रशिया तेजी से बढ़ा है और इंडिया चाइना को कहीं ना कहीं रिप्लेस भी कर चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ चैलेंजेस हैं जो बहुत जरूरी है, मैं आपको बता दूं। देखिए, सबसे पहले तो इंडिया ने कोई एग्रीमेंट तो साइन किया नहीं है वेस्टर्न पावर्स के साथ कि उनके price cap को हम इंपोज करेंगे, लेकिन जाहिर सी बात है अगर सिक्सटी डॉलर पर बैरल से ज्यादा कीमत पर यदि हम क्रूड oil खरीदते हैं तो हमें शिपिंग, इंश्योरेंस, ये सारी सर्विस नहीं मिलेगी। लेकिन कहा जा रहा है इसके बावजूद भी, इनके बिना भी वेस्टर्न बैक्ड शिपिंग, इंश्योरेंस के सिवा भी ऑलरेडी एक ऑल्टरनेट मैकेनिज्म रशिया और इंडिया ने तैयार करके रखा है। तो इनके sixty dollar पर बैरल price cap एक्सीड होता है तो भी हम Russian oil खरीद पाएंगे, तो कहीं ना कहीं g7 price cap से बच पाएंगे। एट द सेम टाइम आपको यह भी कहना चाहूंगा, ऑफिशियल्स ने प्रीवियसली कहा था कि देखिए जो सिक्सटी डॉलर पर बैरल का price cap है उसको बहुत मुश्किल चांस है कि ब्रीच करना पड़ेगा इंडिया को, क्योंकि आप देख सकते हैं जो oil प्राइस चल रही थी वो कंटिन्यूअसली, ये मैं बात कर रहा हूं यूराल्स क्रूड की, आप देख सकते हैं सिक्सटी डॉलर पर बैरल के नीचे ही चल रहे थे। इसके ऊपर रशिया इंडिया को कुछ काफी अच्छा खासा फिफ्टीन परसेंट तक का डिस्काउंट भी दे रहा था। तो सिक्सटी डॉलर पर बैरल price cap से हम बहुत नीचे चल रहे थे। लेकिन अब एक बड़ा चेंज आया है दोस्तों। क्या चेंज आया है? रिसेंटली ओपेक प्लस ने oil आउटपुट कट कर दिया है। तो सऊदी अरेबिया लेड एंड अन्य जो oil प्रोड्यूसर्स हैं उन्होंने कहा है कि हम पर डे 1.16 मिलियन बैरल कम oil प्रोड्यूस करेंगे, यानी मार्केट में कम oil आएगा तो जाहिर सी बात है डिमांड कुछ उतनी ही है, सप्लाई कम कर देंगे तो कीमत बढ़ जाएगी। हालांकि ओपेक का यह भी कहना है कि लग रहा है इकोनॉमी, ग्लोबल इकोनॉमी रिसेशन में जा रही है, तो वो डर रहे हैं कि कहीं oil इन्वेंट्रीज बहुत ज्यादा ना हो जाएं, तो oil ग्लट ना हो जाए और वापस से oil चालीस डॉलर पर बैरल वाले रेंज में ना पहुंच जाए, तो उससे भी वो थोड़े डर रहे हैं और जिस वजह से उन्होंने oil आउटपुट कट किया है। पर जैसे ही oil आउटपुट कट हुआ है आप देख सकते हैं oil प्राइस में क्या तेजी आपको देखने मिली है और अब रशियन यूराल सिक्सटी डॉलर पर बैरल का मार्जिन पार कर चुका है, 67.3 पे चल रहा है। बिल्कुल लेटेस्ट इंफॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूं इस वीडियो को बनाते वक्त। पर दोस्तों यहां पे आपको एक बात बताना चाहूंगा कि क्योंकि अभी रशिया इंडिया को कुछ डिस्काउंट भी ऑफर करता है, जिस वजह से अगर आप देखें तो ये कीमत घट के 60 डॉलर पर बैरल के नीचे आ जाती है। तो India already pre existing supply lines हैं, जिसमें वेस्टर्न शिपिंग मॉडल है, वेस्टर्न इंश्योरेंस है, उन सब का सहायता, उन सब का इस्तेमाल करते हुए भी इंडिया रशियन क्रूड मंगवा सकता है। तो इस वक्त तो दिक्कत नहीं है, लेकिन आने वाले दिनों में जब oil prices और बढ़ेंगी तब जरूर हम g7 price cap को ब्रीच करने वाले हैं। तो उसके लिए जो हमने ऑल्टरनेट तैयारी शुरू करके रखी है उसको हमको इंप्लीमेंट करना होगा। इसके सिवा आपको यह भी बता देता हूं, निर्मला सीतारमन जी ने इसी Interview में यह भी कहा कि यूएस में पॉसिबल रिसेशन आने वाला है और अन्य डेवलप्ड कंट्रीज में भी रिसेशन आने वाला है। तो ये भी एक चैलेंज है इंडिया के लिए, क्योंकि इंडिया की जो एक्सपोर्ट्स हैं उसको कहीं ना कहीं उसमें उसको हर्ट होगा, क्योंकि वेस्टर्न इकोनॉमीज में जो डिमांड है रिसेशन की वजह से वो कम हो जाएगी। तो इंडियन मैन्युफैक्चरिंग, इंडियन एक्सपोर्ट्स में भी काफी चैलेंज फेस कर सकते हैं आने वाले दिनों में।